स्वागत है दोस्तों आप सभी को फिर से एक नए वीडियो में और एक धमाकेदार सा वीडियो में। हम लोग अभी जस्ट चैप्टर को समाप्त किए हैं, मतलब कि अब हम लोग का class 12th computer science का फुल कोर्स हम लोग का समाप्त हो चुका है। हम लोग का प्लेलिस्ट बना हुआ है, टोटल वीडियोस का संख्या हमारा 80 है और इतना ही में हमारा class 12th का फुल कोर्स कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। तो अब तक हम लोग क्या किए हैं, चैप्टर को सारा समाप्त कर चुके हैं। अब आप लोग को क्या करना है, अब आप लोग को सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है जो आप लोग को डायरेक्ट कहाँ पे एग्जाम में भिड़े, ठीक है। अब सारा तैयारी इसी वे में कराया जाएगा जो आप लोग को एग्जाम में डायरेक्ट पूछा जाएगा, ठीक है। तो आप लोग के लिए एक प्लेलिस्ट बना हुआ है, class 12th computer science का फुल कोर्स का प्लेलिस्ट बना हुआ है। इसी में सारा वीडियोज आप लोग को मिलेगा जो class 12th का फुल कोर्स का वीडियो है, ठीक है। आप लोग को मैं ये क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि अभी आप लोग class 12th में हैं और क्लास 11th वालों को क्या करना है, अभी शेयर करना है, बताना है कि आप लोग को class 12th में कहीं भी कोचिंग में पैसा इन्वेस्ट करने का जरूरत नहीं है। यहाँ क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड होता है, यहाँ आप लोग को फुल कोर्स मिल जाएगा, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं डायरेक्ट क्वेश्चन की ओर। मैं आप लोग को जानकारी के लिए बता दूं कि अब से जो वीडियो आएगा आप लोग को मोस्ट इंपोर्टेंट वायरल वीडियो होगा जो आप लोग को डायरेक्ट क्वेश्चन में पूछेगा। तो अब आप लोग को क्या करना है, वीडियोस को ध्यानपूर्वक से देखना है और मोस्ट इंपोर्टेंट वीडियो समझना है, ठीक है। देखिए हम लोग देखने वाले हैं मॉडल सेट 4, ठीक है, जो हम लोग क्लास चैप्टर नंबर 1 से चैप्टर नंबर 8 के लिए हम लोग क्या किए हैं, मॉडल सेट तैयार किए हैं, ठीक है। तो उसका पहला नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, O O P is known as. तो आप लोग को मालूम है ओ ओ पी का पूरा नाम क्या होता है, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग होता है। तो आप लोग देखिए ऑप्शन नंबर कहाँ पे है, ऑप्शन नंबर सी में आप लोग को दिख रहा है ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग। ये आप लोग को जो क्वेश्चन है बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है, तो आप लोग को हर हाल में इसको याद रख लेना है कि O O P is known as क्या होता है, ओ ओ पी का नाम क्या है, पूरा नाम क्या है, ठीक है। क्या है पूरा नाम, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग। हम इतना बार ये क्वेश्चन करवा ही दिए हैं कि आप लोगों को माइंड में पूरा ये याद हो गया होगा, जुबान में याद हो गया होगा, ठीक है। देखिए अब दूसरा नंबर क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है, O O P is combination of. तो ओ ओ पी जो है वो किसके किससे मिल करके बना है वो आप लोग को पूछ रहा है, ठीक है। तो हम जब आप लोग को चैप्टर पढ़ा रहे थे तब आप लोग को हम बताए थे कि ओ ओ पी किसको किसको मिलाने से बना है, ठीक है। तो ओ ओ पी जो है वो पी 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 से मिलके बना है और ओ बी पी से मिलके बना है, और एक होता है पी ओ पी से मिलकर के बना, बना है, ठीक है। तो आप लोग को यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी और ए दोनों हमारा सही है, मतलब कि आप लोग को option number D both A and B इसका राइट आंसर, ठीक है। अगला क्या है, द कीवर्ड इज क्लासेस. तो क्लास का कीवर्ड क्या होता है, क्लास का कीवर्ड क्लास ही होता है, ठीक है। इसका राइट आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्या है, which one is not types of access accessifier. तो देखिए एक्सेस एक्सेसिफायर का टाइप्स कौन नहीं है सो पूछ रहा है, ठीक है। तो पब्लिक होता है, प्राइवेट होता है, प्रोटेक्टेड होता है, बट यहाँ पे पॉइंटर नहीं होता है, ठीक है। चैप्टर में भी हम आप लोग को बताए हैं। अगला देखिए, अगला क्या है, which one is not concept of OOP. OOP का कॉन्सेप्ट कौन नहीं है? देखिए हमारा इनकैप्सुलेशन भी होता है, अब्स्ट्रैक्शन भी होता है, इनहेरिटेंस भी होता है, बट इंटरप्रेटर नहीं होता है, ठीक है। ये हमारा इसका right answer option number C हो गया, ठीक है। अगला क्वेश्चन सिक्स नंबर, सिक्स नंबर की ओर चलते हैं। सिक्स नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, the data heading is known as. तो डेटा हेडिंग हम लोग किसके लिए यूज करते हैं भाई, इसी को हम लोग अब्स्ट्रैक्शन भी बोलते हैं, ठीक है। इसका राइट आंसर क्या है, अब्स्ट्रैक्शन, इसका ऑप्शन नंबर बी। अगला है सेवन नंबर क्या कि an instance of class is known as, तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, ऑब्जेक्ट भी बोलते हैं। इसका right answer option number B हो गया। अगला देखिए, अगला क्या है eight number, which of the following is not feature of C plus plus. तो सी प्लस प्लस में हमारा कौन सा फीचर नहीं है, चार ऑप्शन दिया हुआ है। देखिए हमारा रिफ्लेक्शन का फीचर नहीं दिया हुआ है, ठीक है। सी प्लस प्लस में हमारा रिफ्लेक्शन नहीं होता है, इसका right answer option number D. अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, which of the following approach is adapted by C plus plus. ये जो है वो बॉटम टू अप होता है, ठीक है। इसका right answer option number A. अगला question ten number, C plus plus is an extension to खाली जगह प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। तो सी प्लस प्लस जो है वो सी लैंग्वेज से बना है, ठीक है। इसका right answer option number C है, सी। अगला क्वेश्चन क्या है ग्यारह number, one is not part of programming paradigm. तो इनमें से कौन हमारा प्रोग्रामिंग पैराडिगम का टाइप्स नहीं है, पार्ट्स नहीं है। तो देखिए हमारा पीपीपी भी होता है, पी वो ओ पी भी होता है, ओ बी पी भी होता है, पी ओ पी भी होता है। बट यहाँ पे देखिए आप लोग को उल्टा लिखा हुआ है क्या, ओ पी पी। ये हमारा प्रोग्रामिंग पैराडिगम का टाइप्स नहीं है। हम आप लोग को चैप्टर पढ़ा रहे थे तो उस समय हम आप लोग को अच्छे से क्लियर कर दिए थे, ठीक है। इसका राइट आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है, function having same name but different parameter is called क्या होता है, आप लोग को हम बताए हैं, इसी को हम लोग बोलते हैं फंक्शन ओवरलोडिंग, मतलब कि ऑप्शन नंबर ये इसका राइट आंसर। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, ये class that contain another class is known as, मतलब कि एक क्लास के अंदर एक और क्लास रहता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, नेस्टेड क्लास बोलते हैं, ठीक है। एक ही क्लास के अंदर एक और क्लास रहेगा तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, नेस्टेड क्लास बोलते हैं। अगर आप लोग को लूप पूछता, a loop that contain another loop is known as अगर पूछता आप लोग को, तो अब क्या बोलते हैं आप लोग, नेस्टेड लूप बोलते हैं, बस इतना ही, ठीक है। एक लूप के अंदर दूसरा लूप रहता है उसी को हम लोग नेस्टेड लूप भी बोलते हैं। क्लियर हो गया। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है, wrapping of data function into a single unit is called, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इनकैप्सुलेशन बोलते हैं, ठीक है। इसका राइट आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर डी। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन पंद्रह नंबर क्या बोल रहा है, by default the member of class are, तो मेंबर ऑफ क्लास, क्लास में जो हमारा बाय डिफॉल्ट रहता है वो हमारा प्राइवेट रहता है, प्राइवेट सेक्टर रहता है, ठीक है। इसका right answer option number B. अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, खाली जगह function can not use recursion. तो देखिए कौन सा फंक्शन है जो रिकर्सन का यूज नहीं करता है, वो हमारा इनलाइन होता है, ठीक है। इसका राइट आंसर क्या हो, ऑप्शन नंबर बी। देखिए अगला नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, सत्रह number, which of the following term is used for function define inside a class. तो ये हमारा होता है मेंबर फंक्शन, इसका right answer option number B.
अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, inline function invoked at the time of, तो ये हमारा इनवोकेट अगर आप लोग को बोला तो कंपाइल टाइम बोलेगा, ठीक है। देखिए कंपाइल टाइम और रन टाइम में बहुत अंतर है, ठीक है। रन टाइम किसको बोलते हैं, जब हम लोग प्रोग्रामिंग को क्या करते हैं, रन करते हैं, उस टाइम को हम लोग रन टाइम बोलते हैं। और जब प्रोग्रामिंग को हम लोग चेक करते हैं कि एरर है कि नहीं, उस टाइम को हम लोग कंपाइल टाइम कर, कर बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इनवोकेट आप लोग को बोले तो क्या करना है, बी नंबर कंपाइल टाइम। अगला क्वेश्चन, अब देखिए 19 नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, एन इनलाइन फंक्शन इज, मतलब कि देखिए तीन जो आप लोग को दिया हुआ है कुछ लिखा हुआ है, ठीक है, ये सारे चीजें जो है वो सही लिखा हुआ है, मतलब कि ऑप्शन नंबर डी क्या हमारा सही है। लिखा क्या हुआ है देखिए, प्रीफिक्स विद कीवर्ड इनलाइन, फिर बोला है declared and define inside the class. उसके बाद तीसरा में क्या लिखा हुआ है, तीसरा में लिखा हुआ है prefixed with inline on the header and define outside the class. तीनों जो दिया हुआ है आप लोग को सही लिखा हुआ है, मतलब कि ऑल ऑफ एबव इसका राइट आंसर। अगला क्वेश्चन 20 नंबर क्या बोल रहा है, क्लास डिफाइन द, तो क्लास जो है वो किसको डिफाइन करता है, डेटा मेंबर को भी करता है, मेंबर फंक्शन को भी करता है, ठीक है। इसका राइट आंसर क्या होगा, option number C, both A and B. इक्कीस नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, which of the following access specifier is used for default the class definition. तो ये हमारा क्या होता है, प्राइवेट होता है, ठीक है। एक्सेस स्पेसिफायर क्या बोल रहा है, डिफॉल्ट द क्लास जो रहता है, आप लोग को हम बार बार बोल रहे हैं डिफॉल्ट द क्लास जो रहेगा वो प्राइवेट सेक्टर में ही रहेगा, ठीक है। इसका right answer option number C. अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है, class end with the help of which operator. तो क्लास जब हम लोग एंड करते हैं तो वो कौन सा ऑपरेटर लगता है, वो सेमी कॉलन लगता है। इसका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन 23 नंबर क्या बोल रहा है, how many types of access specifier. तो एक्सेस स्पेसिफायर जो है वो कितना टाइप्स होता है, इसका हम बताए हैं तीन टाइप्स होता है, ठीक है। तो आप लोग को कमेंट में बताना है कि कौन कौन सा टाइप्स होता है, आप लोग को लिखना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए 24 नंबर क्या बोल रहा है, the function that work outside the class by the help of, जो हमारा क्लास के बाहर काम करता है जो फंक्शन, वो किसके हेल्प से करता है, तो वो हमारा होता है क्लास नेम, और इसको हम लोग क्या बोलते हैं, स्कोप रेजुलेशन, फंक्शन नेम, ये तीनों पर काम करता है। इसका right answer option number C. अगला देखिए, अगला 25 नंबर क्या बोल रहा है, the binding of data member and member function is a single unit is known as, क्या होता है आप लोग को मालूम है, इसी को हम लोग क्लास बोलते हैं, ठीक है। क्लास क्या करता है, डेटा मेंबर और डेटा फंक्शन को एक सिंगल यूनिट में बांधता है, तो उसी को हम लोग क्लास बोलते हैं। इतना तो क्लियर है। अगला देखिए 26 नंबर क्या बोल रहा है, all the access specifier declared by the help of which operator, कौन सा ऑपरेटर होता है, ये हमारा कॉलन होता है, ठीक है। इसका right answer option number C. अगला क्वेश्चन 27 नंबर क्या बोल रहा है, which access specifier work in such that inside the class and outside the class, जो क्लास के अंदर भी काम करे और क्लास के बाहर भी काम करे उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, पब्लिक बोलते हैं। देखिए यहाँ पे प्राइवेट है, प्राइवेट किसको बोलते हैं, जो सिर्फ और सिर्फ क्लास के अंदर काम करता है उसी को हम लोग प्राइवेट बोलते हैं। बहुत सारा क्वेश्चन हम आप लोग को बताएं प्राइवेट वाला, बाय डिफॉल्ट वाला, ठीक है। अगला देखिए, अगला देखिए 28 number, which member is used for define the data types. तो डेटा टाइप्स को जो डिफाइन करता है उसका नाम होता है डेटा मेंबर। डेटा मेंबर क्या करता है, डेटा टाइप्स को डिफाइन करता है। अगला देखिए, अगला देखिए 29 नंबर क्या बोल रहा है, द गेट फंक्शन प्रेजेंट इन। तो देखिए आप लोगों को गेट फंक्शन कहाँ पे प्रेजेंट होता है, किस हेडर फाइल में होता है, वो क्वेश्चन पूछा हुआ है, ठीक है। तो देखिए आप लोगों को स्टूडियो डॉट एच दिख रहा होगा, तो गेट फंक्शन जो है वो स्टूडियो डॉट एच में रहता है, ठीक है, मतलब इस हेडर फाइल में रहता है। इसका राइट आंसर क्या है, स्टूडियो डॉट एच। अगला क्वेश्चन 30 नंबर क्या बोल रहा है, द एबिलिटी फॉर मैसेज और data process in more than one from is known as क्या होता है, ये हमारा पॉलीमॉर्फिज्म होता है। जब हम आप लोगों को चैप्टर पढ़ा है तो इसका डेफिनेशन बहुत ही आसान तरीके से आप लोगों को दिए हैं, ठीक है। इसका राइट आंसर क्या है, option number C polymorphism. 21 number क्या बोल रहा है, which of the following concept provide facility of using object of one class and inside the class. तो ये हमारा क्या होता है, कंपोजिशन होता है। इसका right answer option number B हो गया, किसका, 31 का। अगला क्वेश्चन 32 नंबर क्या बोल रहा है, ये member function can be declared static if it do not access खाली जगह मेंबर। ये हमारा होता है क्या, नॉन स्टैटिक। इसका right answer option number B. अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, header file have file extension. तो हेडर फाइल का हम लोग किससे पहचानते हैं, डॉट एच से पहचानते हैं, ठीक है। लास्ट दो क्वेश्चन और बच गया। दो क्वेश्चन क्या है, बोल रहा है which of the following is not a member of class. तो देखिए आप लोगों को क्लास का मेंबर कौन नहीं है, यहाँ पे फ्रेंड फंक्शन जो है वो क्लास का मेंबर नहीं है, ठीक है। इसका right answer option number B. अगला क्वेश्चन 35 नंबर क्या बोल रहा है, which of the following term used for function लिखा हुआ है, देखिए फन लिखा हुआ है, बढ़िया फंक्शन है। Define the inside a class, तो इनसाइड द क्लास बोल रहा है, ये हमारा मेंबर फंक्शन हो जाएगा, ठीक है। इसका right answer option number B हो जाएगा। तो हम जितना क्वेश्चन आप लोग को बताएं, ये क्वेश्चन आप लोगों को क्या करना है, एक बार और पढ़ना है, ऑडियो को कम कर देना है, ऑडियो को बंद कर देना है, अपने से क्या करना है, sara क्वेश्चन को पढ़ना है, ठीक है। तो अब मिलते हैं अगली वीडियो में सेट नंबर 5 में, तब तक बाय बाय, टेक केयर।